kamma ganni saa, आप सभी का स्वागत है aakankshanarawaat YouTube channel पर। तो हुकुम, आज मैं आपको बता रही हूँ ये dasamata के जो डोरे होते हैं वो किस तरीके से बनाए जाते हैं। इस तरीके से करते हुए हमारे पास ये कच्चा सूत होता है। कच्चा सूत जो होता है उसके पांच तार लेंगे। इस तरीके से ये पांच तार होते हैं। कच्चे सूत में पांच तार लेके इस तरीके से एक तरीके से लंबाई में लेते हैं और इसको अच्छी तरीके से बल देते हैं ताकि ये ना dora जो अच्छी तरीके से मजबूत बन जाए। ज़्यादा इसको खींच के भी नहीं बनाते हैं धागे, वरना कच्चा सूत जल्दी से टूटता है, इसलिए ना ज़्यादा खींच के नहीं बनाते हैं। तो इस तरीके से करते हुए दोनों साइड से जो भी जने खड़े होते हैं वो इस तरीके से आराम से बल देते जाते हैं और dasamata के डोरे तैयार करते हैं। इस तरीके से पूरे है ना इसके अंदर बल लग जाता है, फिर इसको डबल कर लेते हैं तो ये दस तार के रूप में तैयार हो जाता है, क्योंकि dasamata का जो ये dora होता है दस तार के रूप में लेना होता है। इस तरीके से इसको हम डबल करेंगे तब ये दस तार में बन जाएगा। dasamata का जो ये त्यौहार होता है वो होली के दस दिन के बाद आता है। होली के दूसरे दिन से दस दिन तक हमारे यहाँ पे लगातार marwad में ये कथा सुनी जाती है रोज। दशामाता के जो ये डोरे तैयार करते हैं, इनको तैयार करने से पहले इनका ये होता है रूल कि मतलब जो होली जलती है, होली जलती है तब है ना गेहूं के आके और ये जो dasamata के जो गंडे लेके आते हैं ना कच्चे सूत वाले, उसको है ना जो होली की जाल में निकालना होता है दस बार। इस तरीके से करके होली की जाल में से निकालने के बाद दस दिन तक जहाँ पे कथा सुनते हैं दस दिन उसी जगह पर है ना इनके, इनको भी वहाँ पे रखना होता है ताकि ये भी डोरे भी दस दिन तक कहानी सुन ले। इस तरीके से दस दिन तक कहानी सुनाने के बाद इन डोरों को इस तरीके से तैयार किया जाता है। dasamata के डोरे तैयार करने के बाद इनको dasamata का जो दिन होता है उस टाइम पूजा वगैरह करने के बाद धूप में से निकाल के इनको पहनना होता है। dasamata के ये डोरे जहाँ जो पहनना चाहे मतलब उनके ऊपर होता है, जैसे कि सवा महीने पहन सकते हैं, पूरा साल पहन सकते हैं, जैसे कि अगले साल जब तक dasamata का त्यौहार आएगा तब तक भी पहन सकते हैं। तो हम लोग है ना पूरा बारह महीना इनको पहनते हैं। उनका क्या रूल होता है और किस तरीके से पूजा वगैरह होती है वो उसका व्लॉग मैं आपके साथ आगे आने वाले व्लॉग्स में शेयर कर ज़रूर करूँगी। अब यहाँ पर हम लोगों ने इस तरीके से इस dasamata के डोरे को जो पांच तार में बल दे रहे थे उसको डबल फोल्ड कर लिया। डबल फोल्ड करने के बाद हमारे पास ये दस तार में dasamata का dora तैयार हो जाता है। इस तरीके से एक बार फिर से इसको अच्छी तरीके से बल दे देंगे ताकि ये धागा हमारा मजबूत बन जाए। इस तरीके से एक बार करते हुए ये देखिए इस तरीके से हमने dasamata का dora तैयार कर लिया है। पास से देखने से हमारा dasamata का dora ये इस तरीके से दिखेगा। जब हम पहनेंगे तो इसमें चांदी की एक घुघरी डाल के और इसमें इस dasamata के डोरे में चौदह गांठ लगा के और हल्दी के आ, मतलब जो हल्दी घाटिया वाली जो हल्दी होती है उसमें से उसके अंदर से निकाल के धूप में से निकाल के इसको पहना जाता है। वो आगे आप आने वाले वीडियोस में देखना पूजा वगैरह किस तरीके से की जाती है। इस तरीके से इसको समेट के अभी रख लेंगे। अभी दो दिन बाकी है तो दो दिन की कहानी अभी ये डोरे और सुनेंगे। तो इस तरीके से हम लोग इसको बना बना के इस तरीके से रख लेंगे। I hope आपको मेरा ये video pasand आया होगा। पसंद आया हो तो please like share and subscribe जरूर करें। Thank you so much.